आज बंदा जन्डई 40 वर्ष अगाड़ी जति बेला नेपाल मा निरंकुष पंचायती ताना साही थियो तो तमा हमी सबई तो निरंकुष पंचायती ताना साही का विरुद्धा आंदोलन का क्रम मा थियो मा धनुसा को यो सबयला बर्मजिया एरिया और सिराहा को अहिले को कल्यानपूरी एरिया मा धेरे जस्तो भुमिगत रूप मा आउने जाने गर थे और यो कमला नदी मा खास-खास समय मा त्या पईदलाई त्वर ने कईले येता कईले उता गरेको चालीस बस अगारी का ती दिन अरू आज मैले समझी राहे को छू शबयला बर्मजिया कल्यानपूर या सिराहा का अन्य पाली का हरू अहिले जाहां छन चाय त्यों भस्तिपूर देखी अन्य इलाका हरू पनी जाहां सब्बंदा बड़ी मा आउने जाने गर थे ती ठाउं अरूर आईले को परिस्थिती नितांत भिन्न छ अईले त्याई पईदल भूमिगत रूप मा ताना सही को दमन को प्रतिबाद गर देई पईदल वार्पार गर्नी कमला नदी मा यह उटा पक्की पूल 600 मिटर लामू त्यो पनी डबल लेन को त्यो पूल को शिलन्यास गर्न पाउंद मलाई विशेश खुची रा हर्षको महसुष भायको छा मा धनुषारा शिराका तपाई संपोन जन्समुदाला अभिबादन गर्ना चाहांचु तपाईरला बदाई दिना चाहांचु यसले पक्काई पनी धनुषारा शिराका जन्ता को निम्ती उनियरको आर्थिक जीवन को निम्ती सामाजिक सास्कृतिक जीवन को निम्ती इयो मानने स्टितागुरुम्जी ले भनया जस्ताई एक्षिन अगाडी आमेले नेपाल के सबय बंदा लामु जोलूंगे पुल यही कमला नदीमा यह मंदा जंड़े 22 किलोमेटर तल पेसको उदगातन भाय यहां अईले पक्की मोटरेबल पुल को अईले सिलन्यास भायको छा यह द्विते सिराह को लागी पनी धनुसा को लाइबी पनी निकेने महत्तपून उदगातन र सिलन्यास हो भन्ने मला लाग दाछा यह को निम्ती मत्तपायरू सभाईलाई फेदी पनी विशेश बड़ाई भन्ना चाहांचू यह पुल सिलन्यास भार्ना को लागी मलाई आमरो सोयोद्धा कम्रेर मात्री का प्रसाद यह दवले धेरे पहले देखे निके जोड़ भार्नु भायको थियो जाना परे जाना परे जाना परे जाना परे भनेर अहिले अलिकते धिलाई भाये पनी यह पुल सिलन्यास भायको किये भनना सक्चु बने यो पटक अब हमी शरकार को निती कारेकम र आउने बर्षको बजेट को तयारी मा लागी नहीं सके का छूं मा आफ़े धनुसा सिराय मा आये र यो पूल को सिलन्यास गरे को उनाले इसको निम्ति बजेट को अधिकतम व्यवस्ता गरना मैले पूरे जोडरा सहरे विकास मंत्री को पनी सहयो क्याबिनेट मा हुने नहीं छा यो विश्वासम तपारला देलाउना चाहांचु शके सम्मा छीटो जस्तो की परिकल्पना गरी गोछा दुई बच्छा बंदा अजा अगारी नहीं यो पूल निर्मान कारे संपना गरी सकने ल अगारी मा निर्देशन पनी गरना चाहांचु र शुब कामना पनी भनना चाहांचु अई भर्खरे आमिले जन्डाई बने को बंदा छा महीना अगाडी जोलूंगे पूल निर्मान कारे संपना भायेको र आमिले त्या निर्मान व्यवसाई लाई पनी आमिले संपना पत वाक्तगर ने बाताबन बनावस बनारा पनी मभनना चाहांचु। दनुसा को सबयला नगर पालिका का नगर पर्मुः अध्या कारेकम को पनी अद्देचे उनुँच। तपायरो देरे जसो साय दनुसा के जन्समुदाय या जम्मा उनुबायगुचा। तपायरो पनी निरं तर यहसको अनुगमन गरी राखने.. यहसको निम्ति सकार आत्म बाताबर बनावन पहल राखने तैसो बहाँ बने यो समय में संपन्ना उन्च। यहिले बनी सकि पात थी अह जह़्ए अधरे लहाम बन्ना संबब चाहें। मा आमी फेरी अहीले नहीं सरलाही मा केई कारेकम संपन्न गर रहा फेरी काष्मांडु गर पने व्यलका केई कारेकम मा सभागी उनुपर्णी भगुनाले महीले लामो व्याख्या गरना संभव छाई न महीले सदैं भंदे आयको छू मदेशी जनता को मुक्ती बिना नेपाल क मुक्ती संभव छाई न मदेशी जनता को आर्थिक विकास र संभरिद्धी बिना नेपाल को आर्थिक विकास र संभरिद्धी पनी संभव छाई न र मदेश पहार र हिमाल का जनता को एकता बना नेपाल को राष्ट्य एकता र स्वाधिनता शुद्रीड हुना पनी रमदेश-पहार हिमाल को एकता कहीं कमजर हुने होकी यो समीधान गवचन हुने प्रक्रिया मां केईन केई समस्या देखिए का थिये तेस कारण मही दे मदेश-पहार हिमाल को एकता लाई शुद्रीट गरनको लागी संगिये लोक्तांत्रिक गणतंत्रको निम्ती मदेशी रा सभई उत्पिडित आदिवाशी जन्जाती दलित, मैला, मुस्लिम, ठारू लगा सभई को पैचान रा अधिकार को लड़े को नेत्रित्तो हुनुको नाताले मैले के महसुस गरे बने मदेश को जन्ता, पहाड को जन्ता रा हिमाल को जन्ता को बीच मा पनी एक ता काहिम गरने मेरो विशेष जिम्यबारी छा तेसकार मा सत्तरी को चुनार लड़न मा मदेश मा आई पूगें मैं यही नजीके पारी पट्ती नहीं मेरो निर्वाचन छेत्र थियो शिराहमा रा त्या शिराहा बाट निर्वाचन लड़े पनी सम्पूण मदेश को जन्ता लाई सम्भोधन गरने मेरो मुख्य उदेशे थियो रहा मलाई गर्वच महिले मदेश बाटा चुनार जीते रहा दोस्रो पटक प्रदान मंत्री बन्ने अफसर प्राप्त गरें भे मदेशी जनता को मद लिएर, म त्यो प्रदानमंत्रित्यों कालमा संविधान, संगिये लोकतांतरी गणतंत्र को संविधान कारण। को पहल तेश को शुरुवात पहिलो निर्वाचन त्यों संभिदान अंतरगत मदेश पनी पहार पनी हिमाल पनी सबई जुटे रगर निर्वाचन प्रक्रिया अगारी बढ़ाउने मैले जिम्मेबारी प्राप्त गरे मलाई गर्वच मतपाई मदेशी जनता लाई तेती बेल मतपार लाई धियान मंत्री पनी भरे वहाँए, औहीले मला लाग जो कि मदेश मा विकास निर्मान लाई गती लिये न मने मदेशी जनता को संवरिद्दी भाय न तेपाल को संवरिद्दी संभव चाहिई न तेस कारण आज मतपायर को अगारी उपस्तित हुनुको उद्यस्चे पनी विकास निर्मान लाई गती दिनु नहीं हो अबको निती कारकम्र बजेट मा मदेश को निम्ती विशेश बेवस्ता गरीने विश्वास पनी मतपायर ला दिलावना चाहांचु तो यह अईले हमी फास्ट्रेक होस यह निजगर एरपोर्ट को कुरा होस यह मरीन सुनकोची डाइवर्शन को कुरा होस कि नहीं यह सिचाई सब बढ़ी आवस्ते कुराचा जबसम मामा सिचाई को समुचित प्रबंद होदेईना रो यहां उत्पादन किर्शी उत्पादन माः विकास गरने ओर माई आधुनिकी करणको प्रक्रिया अगारी बढ़ देईना नेपाल सम्रिद्य उनसक देईना नेपाली खाज्यान्नामा आत्मनेरवर होना को निम्त पनी मदेश मा सिच्चाई को व्यवस्ता, मल को व्यवस्ता र विव विजन को उचित प्रवंद अनिवारे छ, मेरो ध्यान एता तीरा छ, वन्नेकुरा पनी महीं आरलाई राहन चाहांचु। एती बनी सके पचि मदेश, पहाड, हिमाल, सबैती र पनी हमीले केई चीज अगारी बड़ावने उदेश्चेले यो पटक महीले प्रदान मंत्री को जिमेबारी ली सके पचि सुचाशन, सामाजिक न्याय रा आर्थिक विकास, आर्थिक सम्रिद्दी यो थिंटा कुरालाई विशेश जोड़ दियेको यारलाई थाई जा, चाए भष्टाचार विरुदी अभियान होस, नक्कली भुटरनी सनार्थि प्रकरन होस, चाए मिचर ब्याज पिडित किसान अरको समस्चा समाधान गरने कुरा होस, चाए मदेशमा लाखोन इवा अरुले नागरिकता बिहि आउने दीन मा पनी सामाजिक शुरच्या कोष्ट, एकधान मा आदारी सामाजिक शुरच्या कोष्ट मा श्रमीक औरला आबद्द गरने, विदेशमा गःका पनी, स्वोदेशमा रगःका लाई पनी तियो प्रक्रिया अगारी बड़े को छो राईले ठुल ठुला भिकास परियोजना मार्फत नेपाल को अर्षतंत्र मा गुनात्म परिवर्तन ल्याउना को निम्ती तपायरले सुन्नु भायको हला आमिले करनाली चीशापानी 10800 मेगावार्ट को विदुत उत्पादन प्रक्रिया को लाय अगारी बड़ावना शुरू गरियेको छा कैबिजेन बाटा दिसीजन गर रा अध्यान प्रक्रिया शुरू गर ये उट्टाई परियोजना 10800 मेगावार्ट को हुदा नेपाल को अर्षतंत्र माड़ा ठुलोक क्रांटी ल्याउना शकिंच भन्ने आमरु विश्वावच्छ तपारले सुरू भायको छा बुडी गर्णकी जलासे युक्त परियोजना लाई अगाडी बड़ावना शंपुन प्रक्रिया पुरा भायको छारा छिटेई आज यहां सिलान्यास गर्या जस्तेई महिले गोर्खामा गर त्यो प्रोजेक्ट को सिलान्यास गर्ने तयारी थापाउन भायको छा मेरो भारत ब्रह्मन को क्रम मा दस जार मेगावर्ड दस बर्ष मा भारत संगा विदुद व्यापार गर्ने सम्झाउता भायो रत्यो यहां आए पचित्यस मा अंतिम्र अउपचारिक अस्ताचेर भायको छारा एसले पनी नेपाली जन्ता को आर्फिक जीबन मा नेपाल राष्ट को प्रगति र संब्रिद्दी मा निके ठुलो भूमी का खेलच बने आमिलाई विश्वास तमारले सुन्नु भायको अला मैले समीत राष्चां को मासबा मा या इटली मा भायको खाद्य संबंदी अंत्राष्टे संब्यलन मा या चाए दुबई मा भायको जल्बाई परिवर्टन संबंदी अंत्राष्टे संब्यलन मा नेपाल को राष्टे हित का पच्छे मा दिड़ता को साथ र गंबीर रूपले नेपाली जन्ता को इत को निम्ती के कुरा राहे को सुरत्यस को प्रतिफल विस्तारे देखीन ठाले को चा अईले संच यो दुबाई मा पुगी सकदा राष्टसंग मा र अन्यत्र सम्मेलना भागले र जान्दा मला लागचा मले आपहिले प्रतेक्छे अनुभूत गरे को चु नेपाल प्रति दुनिया को चासो बड़े को चु नेपाल लाई सहयक गर्ने रूची सबैतिर बड़े को चु ने प्रतिर्तु पनाली 35 प्रत्षत सहबागीता सोंग मा 40 प्रत्षत इस्ताने तहमा यो सबही को निम्ती निके ठुलू कुरा भाएगो चार नेपाल को सांती प्रक्रिया प्रति पनी दुनिया को चासो निके बड़े गोच्छे तेसकारन मलाई खुशी चा कि बर्तमान सरकार बर्तमान गठभन्न सरकार नेपाल को इज्जत नेपाल को प्रतिषता संसार में बड़ाय को च औहिले 29 छेत्र बाट नेपाली हरुले पनी योगदान आफनो योगदान बड़ाय का चन यहां चर सापने आयो यहां कारी या दव नगर प्रमुखले क्रिकेट को पुड़ा खेल छेत्र मा पनी नेपाली हरले विष्टारे विष्टारे छेत्री र अंत्राह्तिये मन्द अरुमा नेपाल को नाम उज्जल बनाये का छन। गर्दै रत्तपार को सास्मा रहर विकास्र सम्रिद्धी को लड़ाई लडने विश्वास्ति लाउंदै मा विदाउंचु धन्यबाद अविबादं